भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को भगवान गणेश जी का जन्म हुआ था। देश भर में धूमधाम से इस दिन गणेश चतुर्थी का पर्व मनाया जाता है। इस बार यह शुभ तिथि 31 अगस्त को है। गणेश चतुर्थी को कलंक चतुर्थी भी कहा जाता है। इस दिन चंद्र दर्शन करना निषेध बताया जाता है। विष्णु पुराण में एक कथा है कि श्री कृष्ण ने एक बार चतुर्थी के दिन चंद्रमा देख लिया था तो उन पर स्यमंतक मणि की चोरी का आरोप भी लगा था। तो आइए जानते हैं गणेश चतुर्थी के दिन चांद को देखना अशुभ क्यों माना जाता है। दरअसल इसके पीछे गणेश जी का चंद्रमा को दिया हुआ शाप बताया जाता है। यह श्राप गणेश जी ने भाद्र मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को दिया था। इसके पीछे एक कथा है। कथा के अनुसार एक बार गणेश जी कहीं से भोजन करके आ रहे थे, तभी उनको रास्ते में चंद्रदेव मिले और उनके बड़े उदर को देखकर हंसने लगे। इससे गणेश जी क्रोधित हो गए और उन्होंने श्राप दे दिया कि तुमको अपने रूप पर इतना अहंकार है, इसलिए मैं तुमको क्षय होने का श्राप देता हूँ। गणेश जी के श्राप से चंद्रमा और उसका तेज हर दिन क्षय होने लगा और मृत्यु की ओर बढ़ने लगा। देवताओं ने चंद्रदेव को शिवजी की तपस्या करने को कहा। तब चंद्रदेव ने गुजरात के समुद्र तट पर शिवलिंग बनाकर तपस्या की। चंद्रदेव की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उनको अपने सिर पर बैठाकर मृत्यु से बचा लिया था। इसी जगह पर भगवान शिव चंद्रमा की प्रार्थना पर ज्योतिर्लिंग रूप में पहली बार प्रकट हुए थे और सोमनाथ कहलाए गए थे। चंद्रदेव ने अपने अहंकार की भगवान गणेश से क्षमा मांगी। तब गणेश जी ने उनको क्षमा कर दिया और कहा कि मैं इस श्राप को खत्म तो नहीं कर सकता, लेकिन आप हर दिन क्षय होंगे और पंद्रह दिन बाद फिर बढ़ने लगेंगे और पूर्ण हो जाएंगे। अब से आपको हर दिन लोग देख सकेंगे, लेकिन भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को जो भी आपके दर्शन करेगा उसको झूठा कलंक लगेगा। इसीलिए बिहार के कुछ जगहों पर इस चतुर्थी को चौठ चंद्र यानी चतुर्थी चंद्र के रूप में मनाया जाता है। कहीं-कहीं लोग इस दिन चांद की ओर पत्थर भी फेंकते हैं, इसलिए इसको पत्थर चौक के नाम से भी जाना जाता है। वहीं अगर आप इस दिन चंद्रमा के दर्शन करना चाहते हैं तब हाथ में फल, मिठाई या दही लेकर ही चंद्र के दर्शन करें। इससे चंद्र दर्शन का अशुभ फल प्राप्त नहीं होगा।